राजस्तान विश्विध्याले के 25 दीख्षान समारों में मुख्यतिती के रूप में भाक लेने आई राष्ट्रपती प्रतिभापाटिल ने कहा कि प्राचीन काल से ही भारत को शिक्षा के एक प्रमुख केंद्र के रूप में चाना जाता था खासतोर से नालंदा विश्विध्याले का जिक्र करते हुए महामहिम ने कहा कि उस समय भी नालंदा विश्विध्याले में विश्व भर के लगभग 10,000 विध्यार थी एक साथ शिक्षग रहन करते थे Since ancient times, our country has had a tradition of institutionalized education in the form of gurukuls. Here universities have existed in continuum through millennia. Nalinda stands as one of such examples. It is said that one time it had about 10,000 resident students and teachers on its rolls with scholars from distant lands. Universities of India today have to preserve and perpetuate this glorious memory as well as to further enhance the rich and quality of education with a view to meeting global challenges. उन्होंने वैश्वी करन के दौर की चर्चा करते हुए कहा कि आज तकनी की शिक्षा के खेटर में तेजी से परिवर्तन हो रहे हैं. पार्टिल ने प्रदेश का जिक्र करते हुए महिला शिक्षा को बढ़ावा देने की ज़रूरत बताई. उन्होंने जवाहलाल नहरू का संस्मरन सुनाते हुए कहा कि एक बालक को शिक्षा देने से व्यक्तिगत क्यान बढ़ता है, जबकि एक बालिका को शिक्षित करने से पूरे परिवार को शिक्षा मिलती है. परिवार से समाज और समाज से देश की उन्नती होती है. पार्टिल ने उपाधी प्राप्त करने पाटिल ने लगभग 15 मिनिट के उद्बूधन को स्वामी विवेकानन की इन पंक्तियों के साथ समाप्त किया के साथ नहीं चल पाते।